नमस्कार यूनिवर्सल टाक्निकल क्लासे में आप सभी का हर्दिक स्वागत जिसने अभी तक हमारे टेलीग्रम चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया महाँ से आप पीडिय और टिस्फ डियग्राम है यह बात दियारखनी है यहां से एक से दो जो है अइडियाभैटिक कंप्रेشन है उसके बाद दो से तीन है हमारे पास हीट अढिशन 3-4 होता है अइडियाबैटिक Eishi or 4-1 है हमारे पास हीट त्पास ओंशन यह बात दियार रखनी है जो सरे चार से इस परकार से बन रहा है और तीएस डायग्राम जो है इस परकार से बनावा है एक से दों कि 1 से 2 क्या हो रहा है हमारा कंप्रेशन उसके बाद जो है कांस्टेंट वोल्यूम पर ही यह फ़ाई दी जाती है और यहां से जो important question बनते हैं वो देखी ये देखी एक से दो जो है दोस्तों वो होता है हमारे पास adiabatic compression एक से दो उसके बाद दो से तीन जो है constant volume पर heat addition हो रही है तीन से चार reversible expansion है उसके बाद constant volume पर heat rejection होती है यानि कि auto cycle के अंदर ध्यान रखना दो adiabatic process है हमारे पास इसको reversible adiabatic भी कहते हैं और adiabatic जो है इसे isotropic भी कहा जाता है adiabatic कहा जाए चाहिए isotropic कहा जाए बात एक ही है बच्चों यह ध्यान रखनी है दोस्तों इसी परकार से दो constant volume pressure है और दो ही हमारे पास reversible adiabatic process है उसके बाद auto cycle जो है उसकी efficiency यह दी जाती है one upon one minus one upon r gamma minus one यह होता है हमारे पास compression ratio v1 upon v2 उसके बाद जो है compression ratio r हम increase कर देंगे तो auto cycle की efficiency बढ़ जाएगी और limit से ज्यादा हम compression ratio को नहीं बढ़ा सकते क्योंकि इसमें knocking होने की समावना रहती है उसके बाद हम बात करें इसी cycle से अगर हम बात करें आईसों ट्रॉपिक जो expansion होती है वो work done auto cycle is allowed to continue to lowest cycle pressure auto cycle जो है become atkinson cycle की तरह हो जाएगी देखो एक से दो दो से तीन और तीन से चार और चार से एक यह था हमारे पास auto cycle अगर हम इससे भी कम minimum जो है section pressure जो है score कम कर देंगे तो यह auto cycle जो है एक जो है atkinson cycle की तरह बन जाएगी auto cycle एक से दो तीन से चार और अटकिंसन cycle हो जाएगी एक से दो दो से तीन तीन से जो है चार डैस तक जो है यह हो जाएगी अटकिंसन cycle यह बात देहर रखनी उसके बाद हम बात करें same temperature limit atkinson cycle will have less heat rejection than auto cycle heat rejection in atkinson cycle at किस पे constant pressure पर यह बात देहर रखनी यह था auto cycle auto cycle जो है बहुत important है हमारे लिए और auto cycle जो है petrol engine में जो हम यूज करते हैं यह बात ध्यार रखनी है और auto cycle जो होता है इसके अंदर ध्यान रखना दोस्तों जो working जो fluid मानी जाती है वो होती है शुद air मानी जाती है यह बात ध्यार रखनी है air standard efficiency के लिए और यह सारी चीजें आ बाद हम बात करते हैं आगे second नमर प्याता डीजल साइकल डीजल साइकल में भी आपको देखिए उसका टीएस और पीवी डाइग्राम ध्यान से देखना इसका टीएस पीवी डाइग्राम जो है एक से दो हो रहा है हमारे पास reversible adiabatic compression जहां हम कह सकते हैं आइसेंट्रोपिक उसके बाद दो से तीन हो रहा है दोस्तो हीट सप्लाई उसके बाद तीन से चार expansion ये भी कौन सा है reversible adiabatic और constant pressure पर हमने क्या है डीजल के अंदर constant pressure उसके बाद heat supply उसके बाद heat expansion हो गया उसके बाद हो गया हमारे पास heat rejection ये ध्यान रखनी चार से एक अब देखो ये ध्यान है डीजल साइकल के अंदर दो हमारे पास क्या है दो हमारे पास हो रहे हैं कौन से adiabatic compression दो reversible adiabatic है और एक हमारे पास constant pressure और एक constant volume है ये बात ध्यान रखनी है very important question है diesel cycle किससे बना हुआ है दो हमारे पास adiabatic उसके बाद एक constant pressure और एक हमारे पास है constant volume से इससे मिलकर बनी होई है हमारे पास diesel cycle ये बात दहर रखनी है उसके बाद जो है diesel cycle का पीवी डाइगराम इस परकार से है एक से दो TS डाइगराम के हम बात करें एक से दो हमारे पास हो रह प्रेशर constant होगा और heat supply दी जाएगी तीन से चार adiabatic expansion और चार से एक constant volume पर heat rejection हो रही है ये बात दहर रखनी है उसके बाद cutoff ratio जो है यह हो रहा है हमारे पास V3 by V2 यह होता है cutoff ratio RC और expansion ratio जो है दोस्तों वह हमारे पास V4 by V3 यह बात दहर रखनी है cutoff ratio जो होता है वह हमारे पर volume V3 upon V2 से इसके बाद जो है diesel के अंदर यह द्यार रखना है compression ratio जो है वह होता है cutoff ratio और expansion ratio जो है उनका गुननफल होता है यह होती है diesel cycle की efficiency यह formula याद कर लेना बार बार पूछा जाता है यह बात द्यार रखनी है यहाँ पर जो gamma दिया गया है यह होता है cp upon cv cp upon cv जो ह यह होते है constant pressure और constant volume पर specific heat होती है specific heat ratio होता है यह बात द्यार रखनी है उसके बाद हम बात करें compression ratio अगर increase कर देंगे cutoff ratio को decrease करेंगे तो thermal efficiency जो है diesel cycle की क्या हो जाएगी increase हो जाएगी इसी प्रकार से देखिए जो diesel cycle होती है अगर diesel cycle को lowest cycle pressure पर heat rejection करेंगे constant pressure पर तो यह बन जाए जाए की जूल cycle यह जो आप देख रह को है यहांपर shaded area यह हैं अपनेपास जूल cycle की तरह काम करेगा एक से 2, 2 से 3, 3 से 4, 4 एक है हमारा diesel cycle और हमारे पासzelfts mu mark कैसे बन जाएगा जब हम यहां से देखेंगे 1 से 2, 2 से तीन, 3 से 4 डैस तक तो यह बन जाएगेमाहरे पास jurisd simplistic Alg tirar विवार करेगा डीजल साइकल सेम टंप्रेचर लिमिट जूल साइकल विभी हैव लेस्ट रिजेक्शन डीजल विकाउज यह बात ध्यार रखने है वेरी इंपोर्टन है बचो दोस्तो उसके बाद आती है डूल साइकल डूल साइकल होती है जिसमें कॉंस्टन प्रेशर और कॉंस्टन वॉलिम दोनों का यूज कियाता है अब यहां से देखी एक से दो पीवी डाइग्राम देखें तो एक से दो हो हो रहा है हमारे पास इसमें ने चार पर सेयल यहां से दो हो रहा है हमारे पास और अशडरे 25 ना इसके बाद 3 से एक हो रहा है हमारे पास heat rejection constant volume पर अब यहां से देखना है इसमें 5 process तो हमारे पास है ॥ ए Wi-Fi द्याख् दाइग्राम और हमारे याद रखना क्योंकि यहां से question पूछे जाते उसके बार question दे के पूछ लेता है एक से दो क्या हो रहा है हमारे पास compression दो से तीन हमारे पास constant volume पर heat supply उसके बाद constant pressure पर heat supply expansion उसके बाद जो है constant volume पर heat rejection हो जाएगी यह बात ध्यार रखनी है clear यहां पर उसके बाद compression ratio जो है इसका V1 upon V2 और जो है यह pressure ratio P3 upon P2 यह होती है thermal efficiency जो है हमारे thermal efficiency dual cycle की यह बात ध्यार रखनी है इसके बाद जो है हम बात करें next अगर हम dual cycle के अंदर pressure ratio को एक कर देंगे तो dual cycle जो है diesel cycle बन जाएगा अगर उसका compression ratio जो है उसको हम एक कर देंगे तो dual cycle जो है become auto cycle की तरह विवार करेगी आरसी जो है यह ध्यार रखना है next time बात करें comparison of cycle यह हमने कल भी पढ़ा था अगर same compression ratio की और heat addition की बात हो तो auto cycle same compression ratio heat rejection हो जाए heat addition तो auto cycle की efficiency ज़्यादा होगी जब maximum temperature और maximum pressure होगा तो diesel cycle की efficiency ज़्यादा होगी maximum temperature और maximum जो है pressure पर यह बात ध्यान अपनी है उसके बाद हम बात करें तो diesel engine जो होता है higher thermal efficiency होती है auto cycle की तुलना में क्योंकि diesel cycle का compression ratio ब्यादिक होता है auto cycle का compression ratio 611 डीजल का 13-22 तक होती है यह दोस्तो ध्यान रखना है इसके बाद very important आता है हमारे पास next जो है यह दोस्तो ब्रेटन cycle ब्रेटन cycle की हम बात करें तो ब्रेटन cycle का PV और TS diagram इस परकार से बनेगा ब्रेटन cycle में देखिए एक से दो जो हो रहा है यह हो रहा है एडियाबेटिक compression यह हमारे पास एडियाबेटिक compression उसके बाद दो से तीन जो है हमारे पास यह है constant pressure X constant pressure, constant pressure पर heat supply उसके बाद जो है तीन से चार जो हो रहा है दोस्तो यह हो रहा है एक डियुड़वेटिक Expanship nego X reaction उसके बाद जो है चार से एक जो है यह हो रहा हमारे पास constant pressure पर यह बी constant pressure यह भी constant दो एडिय। प्रोसेस हो गए दो constant pressure हो गए ये बाद ध्यारखणिये, इसके बाद जो है, इस थीर दाप पर उश्मा हीट रिजट कर दी जातीे, इसका देख़ए, पी वी डाइग्राम जो है, इस परकार से नीचे से इसका शेतरफल ज्याद है, उपर से जल्कूर से जो है, थोड़ा संक्रा है, और आगे चलकर जो है, यह बात धहरकणी है और यह पर enthalpy है यह बात धहरकणी यह यह yeah enthalpy entropy यह ए उसके बाद देखे see यहाँ से question मनता है देखे एक से दो compression हो रहा है एक से दो compression हो रहा है किस पे इस समय क्या हो रही है enthalpy में बरदी हो रही है 1-2 enthalpy बढ़ रही है H1 से H2 हो रही है उसके बाद 2-3 Jщее 2-3 भी हमारे पास क्या हुआ रहा है constant pressure पर हमने heat supply दी तो एंथेलपी में ब्रदी हुई उसके बाद जो है तीन से चार 3-4 क्या हुआ हमारे पास एंथेलपी में परवर्तन क्योंकि यह हो गया हमारे पास जो है ट्रवाइन के अंदर करते हैं यह रखना है गैस ट्रवाइन में इसका यूज कियाता है ब्रेटन साइकल का और इसकी जो एफिसेंसी होती है एर स्टंडर्ड एफिसेंसी जो है वो निकालने का फोर्मुला है हमारे पास 1- H4- H1 upon 913-50 इससे हमारे पास आती है इसकी एस तेए के एर स्टंडर्ड एफिसेंसी और दूसरा एक चीजा और देहां रखनी है यह पे और इसका जो है इफिसेंसी इससे भी निकाल सकते हैं आप its Brayton साइकल की ब्रेटन साइकल की एफिसेंसी जो है और हो 7-T1 बटे T2 1- T1 बटे T2 ये बात ध्यारक नहीं है 1- T1 बटे T2 T1 है यहाँ पे higher temperature और T2 है यहाँ पे low temperature ये दोस्तों ध्यारकना ये questions पूशे जाते हैं ये जो है आगे एक cycle का उल्टा हो जाएगा ये बात ध्यारकनी है clear यहाँ पे चलिए आगे next हम बात करते हैं next cycle की हम बात करें तो next cycle आता है हमारे पास erection cycle ये है दोस्तों atkinson cycle atkinson cycle में देखिए ये है हमारे पास यहाँ पे भी दो जो है ये एडियाबेटिक compression उसके बाद 2-3 जो है हमारे पास constant volume ये है हमारे पास volume constant उसके बाद जो है तीन से चार हो गया हमारे पास adiabatic expansion उसके बाद ये जो है ये हमारे पास क्या है constant pressure है दोस्तों ये ध्यारकना है इसमें दो adiabatic दो adiabatic process है reversible adiabatic भी कह सकते हैं constant volume है constant pressure है constant volume पर heat supply दी जाती है constant pressure पर बाहर जा रही है और इसका PV और diagram अलग लग है इसका PV जो है इसमें ये देखिए इसका section compression stroke जो है छोटा है expansion stroke जो है बड़ी होती है इसमें ये देहार रखना है expansion stroke जो है लंबा है और इसके जो है ts diagram जो इस परकार से बना हुआ है एक से दो दो से तीन तीन से चार चार से एक ये देखिए ये constant pressure और इसमें ये dhthelopi अपने पास ये बात द्यान रखनी है इसका भी जो हमारे पास जो हुज होता है ज्यादा तर इसका यूज भी काँपे होता है और जो है Carnot cycle यह है Carnot cycle very important है Carnot cycle जो है इस परकार से बनी हुए देखिए एक से दो Isothermal Expansion, दो से तीन हमारे पास Isotropic Expansion, तीन से चार Isothermal Compression और चार से एक हमारे पास Isotropic Compression यह बात धान रखनी है इसमें PV Diagram और यह है TS Diagram, TS Diagram एक से दो, दो से तीन, तीन से चार, चार से एक इस परकार से बनेगा और जो हमारे पास जो होती है इसमें क्या हो जाएगा, इसमें दो हो जाएंगे Isothermal Isothermal, Isothermalιαgram मैं पुरसेश हैं और इसके अंदर दो ही हमारे पास जो है रिवर्सिबल दो ही हमारे पास दोस्तो, रिवर्सिबल जो है रिवर्सिबल आईसन्ट्रॉपिक उप Σंण प्र dagegen यह श्ורम धस्युक्न है और दूसरा हम बात करें इसका जो है कार ओड़ चक्र होती जिसकी efficiency लगबग 100% क्या सपस मानी जाती है यह बात ध्यारखनी है सबसे ज़्यादा दक्सता पूशे तो किसकी है कार्णोट cycle की यह बात ध्यारखनी है कार्णोट cycle जो है उसकी efficiency निकालने के लिए जो हमारे पास formula है कार्णोट की 1- T2 बटे T1 अब देखो पीछे हम पढ़के आए थे ब्रेटन साइकल जो है जूल साइकल उसकी efficiency उल्टी थी इसमें maximum temperature जो है T1 और noon temperature जो है वो है T2 minimum temperature T2 यह बात ध्यारखनी है clear यहां पर 1- T2 upon T1 यह है कार्णोट cycle का कार्णोट cycle में दो आईसो थर्मल और दो आईसन ट्रॉपिक प्रसेस होते हैं इस बात का आपको विशेश द्यान रखना है यही question आपसे बार बार पूछे जाते हैं यह हमने पड़ा यह heat engine के लिए सबसे जो एक standard cycle या अधर cycle के रूप में माना जाता है यह बात ध्यान रखना है दूसरा ध्यान रखना है सारी की सारी cycle reversible होती है यह बात ध्यान रखनी है PV और TS डाइग्राम दोस्तों अच्छे से पढ़ लेना क्योंकि यह important है PV और TS डाइग पर जो है सबसे ज़्यादा efficiency किसकी होगी maximum pressure की बात हो रही है हमने अभी देखा था diesel engine की उसके बाद next question आप सभी के लिए समान संपीडन अनुपात और उश्मा की आपूरती और किस उसमी है वाजू चक्र की अधिकतम इसमें auto cycle आ जाएगा हमने देखा था समान compression ratio हो तब आ diesel cycle यह धारखना है dual बीच में रहेगा उसके बाद यह important है देखिए अब process क्या पूछे जाते हैं Rankine cycle जो होते हैं उसमें two isentropic process होते हैं और दो ही हमारे पास isoboric होते हैं isoboric का मतलब है दोस्तों isoboric होता है pressure जिसमें होता है constant यह धारखना है इसी परकार से Carnot cycle जो होती है दो isentropic process से बना हुआ है दो isothermal process से बना हुआ है जिसमें temperature को constant रखा जाते हैं इसमें entropy को constant रखते हैं आटो चक्कर जो होता है दो isentropic process से बना हुआ है और दो ही isocory का आइसो कोरी कहते हैं constant volume को यह दोस्तों देहान रखना है ब्रेटन cycle भी दो isentropic process से और दो ही isoboric process से बना हुआ है यही questions आप से बार बार पूछे जाते हैं इसको रट लीजिए चलिए आगे next question हम देखते हैं यह थोड़ा सा इस परकार से है यह question है निमन में से कौन सा जो है PV का एक आदर्श ओटो cycle जो है उसे दर्शार है यह बात धार रखनी है पीवी के लिए आदर्श ओटो cycle ओटो cycle यह dual cycle का है दोस्तों यह diesel cycle का हो गया यह diesel है यह हमने देखा यह dual cycle का है और petrol cycle की कौन सी हो जाएगी यह हो जाएगा डाइगराम यह धार रखना है इस टाइप से question जो आप से पूछे जाते नेक्स्ट क्वेस्टन आप सभी के लिए very important है एक ओटो cycle के लिए जो है heat addition जो है कब होती है reversible constant pressure पर क्योंकि ओटो cycle में constant pressure होते हैं दोनों constant volume होता है constant volume दो होते हैं किसमें ओटो cycle में लेकिन diesel cycle में हमने पड़ा एक दो adiabatic process हैं एक constant pressure है और एक constant volume है और diesel cycle में constant volume पर heat rejection होती है लेकिन यहां पर दोनों ही क्या है reversible constant volume है यह दिहान रखना है ओटो cycle के अंदर next question आप सभी के लिए very important है auto chakra के मध्य प्रभावी दाब mean effective pressure निकालने का formula बताईए very important question है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा important है इसका सही answer है पहला यह होता है हमारे पास mean effective pressure निकालने का यह दिहान रखना है अब देखो इसमें एक चीज़ है यहां नीचे सभी में जिसमें सारों में plus minus हो वो दिहान फिर यहां plus आ गया उसके बाद इसमें भी plus है यहां भी plus है यहां plus है तो प्लस वाले नहीं है जिसमें सभी में minus हो वो चुपचाप कर देना इसके लिए यह देखुए मीन इफैक्टि प्रेशर हमने पिछे भी पड़ा था पिछे एक कलास ली थी हमने आऑ एच पी के अंदर तो वहां पर पड़ा था मीन एक्टि प्रेशर होता है साइकल दवारा क्या गया क्या यह अपोन स्टोग आयतन वेज़ इंडिकेटर डायग्राम गातरफल इंडिकेटर डायग्राम की लंबाइ इंटर श्प्रिंग नंबर यह व्र आटो साइकल का मेन क्वेट स्वेक्टि प्रेषर निगालनेगा फोर्मूला और और ये हमारे पास diesel cycle का mean effective pressure निकालने का formula वाई है यहां पे cut off ratio आ रहे है संपीडल ratio देखो इस पूरे formula में minus है इसमें भी minus है और उपर वाला स्वाल आप देख लो जिसमें minus होगा वही हमारा answer होगा बाकी सब में क्या है देखो थोड़ा सा ध्यान से plus आ रहा है न कईयों में तो इसका सही आंसर जो था हमारे पास A है, यह बात नहां रखनी है, याद करने की ज़्यादा जरूरत नहीं है, इसके बाद next question, very important question है, बहुत ही शांदर स्वाल है दोस्तों, यह स्वाल जो है very important है, इसमें पूछा गया है कि आपको diesel cycle बतानी है, अब इसमें सारी cycle mix कर रखी देखो, एक से दो, दो से छह, छह से साथ और सास से एक, यह हो जाएगा हमारे पास diesel cycle का, उसके बाद देखो, दुवारा चलो, एक से दो, दूसरे पर चलो, ये लो, पैंड चेंज कर लेता हूँ, देखो, एक से दो, टीक है, उसके बाद दो से तीन, तीन से पांच चलो, 5-7,7-1, यह जो है, होरे पेन से लिख रहा हूँ मैं, यह दोस्तों, dual cycle का है, उसके बाद देखो next, next देखिए यहां से एक से चलो, एक से चलो एक से चलो, चार तक एक से दो, दो से चार चार से साथ और साथ से एक, यह कौन सा बन गया, इस टाइप से जो बन रहा है वो हमारे पास है, किसका है, यह है ओटो साइकल, नमबर फर्स जो है, दोस्तो वो ओटो साइकल का है, सेकिंड नमबर ड्यूल का है, थर्ड नमबर हमारे पास डीजल साइकल की है, यह बात ध्यारख लिए, क्लियर यहां पे इस परकार से क्वेस्चन पूछे आते हैं, इसलिए आपको बोला है, पीवी डाइगरम द्यान से पढ़ने, इसके बाद नेक्स्ट क्वेस्चन आप सभी के लिए, नमल इक्त में से कौन सा अनुकर्म समान संपीडन पात, दोस्तों समान संपीडन पात होगा, चुप करके हमें क्या देखना है, ओटो साइकल की एफिसेंसी डीजल से ज़्यादा है, नेक्स्ट क्वेस्चन आप सभी के लिए, डीजल इंजन में पेट्रोल का उप्योग नहीं हो सकता, क्यों की जो है, पेट्रोल के लिए हाई इगनीशन टंपरेचर चाहिए, वे बात ध्यान रकने हैं, पेट्रोल हाई इगनीशन टंपरेचर चाहिए, नेक्स्ट क्वेस्चन आप सभी के लिए, कार्बोरेटर में एकोनोमाईजर क्यों यूज की जाती है, एकोनोमाईजर डिवाइस जो है, कार्बोरेटर में क्यों यूज करते हैं, पावर एंडरीच्मेंट के लिए जो है, इसका यूज क्या आता है, कार्बोरेटर में, उसके बाद है, वेरी इंपोर्टेंट है, एर स्टंडर्ड जो द्वीद हैं, ड्यूल कॉम्बिनेशन साइकल होती है, इसमें कौन सा प्रकर्म जो है, इसमें से सामिल नहीं होगा, ये इसका इसमें दिया हो गया है, क्वेश्चन पढ़ लीजिए पहले, ठीक है, उश्मा गतिक चकर में निमल लिखित में से किस में, किस टी-एस रेखा चित्तर द्वारा ओटो चकर को दर्शाया गया, अब देखो दोस्तों, आपको मैंने बताया था, जो हमारे पास है, ओटो चकर का है, यह बात द्यारकनी है, और यह कॉंस्टेंट वोल्यूम पे हो गया, दो तरफ, उसके बाद हमारे पास यह, इसका सही कौन सा होगा, बताये अबी, यह जो है, हमारे पास D, D, नी, C, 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 जो है हमारे पास, यह द्यारकना, C हो जाएगा इसका, क्योंकि एक से दो, यह देखो, एक से दो, उल्टा चल रहा है, जो हमारे पास था, उसके अंदर, जो है, किस टाइप से था, PV डाइग्राम, PV डाइग्राम इस परकार से था, जो है, पट्रॉल साइकल हमारे पास, यहां से जाते जाते इस परकार से सीधा, उसके बाद इस टाइप से था, ठीक है, एक मिन दुबारा बनाते है, इस टाइप से था, ठीक है, और इसका जो है, टी एस डाइग्राम, एक, दो, तीन, चार था, इस परकार से इसका टी एस डाइग्राम जो है, यह हो बिलकुल नेक्स्ट हम बात कोस्चिन की नेक्स्ट क्वेस्चिन आप सभी के लिए relevant दोस्तो वे इंपोरेंट और एक पर कार्नोड चक्र का शेत्रफल परदर्शित करता है पीवी आरेक किस लिए होता है पीवी आरेक होता है वर्क डन वर्क डन के लिए पीवी आरेक से हमें पता चला वर्क डन यह देहां रखने नेक्स्ट क्वेस्चन आप से बिग लिए कार नोड चकर किस से बनी होई है कार नोड चकर किस से मिलकर बना हुआ है आपको अभी बता दो आईसो थर्मल और कौन से दो आईस्टॉपिक जल्दी से बताईए कौन सा जाएगा दोस्तों भी क्याने तोह रिवर्सिबल आईसूथ कब रहा है क्लियर इस टाइब के बहुत सारे सब्सक्राइब बात पूछे जाते हैं है स्टलिंग और Ericsson Cycle कैसी साइकल सें, स्टरलिंग और Ericsson Cycle किस टाइप कि साइकल के अंतरगत आती जल्दी से answer दीजिए बहुत इच्छा स्वाल है यह भी sterling और action cycle कि साइकल के अंतरगत आती है जल्दी से बताईए किसके अंतरगत आती हैं भी क्या होती हैं दोनों दोनों क्या reversible cycle दोस्तों एक याद रखना जितनी भी cycle है है reversible है यह माइड में बठा लेना क्योंकि reversible cycle वही होती है जिसमें गर्शन कम हो और थोड़ा सा हम उल्टा चकर कार्या कर दें तो वह पूरी cycle ही उल्टी हो जाती है वह सारी reversible cycle है इसको हम क्वासी स्टेटिक cycle के नाम से भी जानते हैं स्थीर अवस्ता क्योंकि इनके अंदर जो पूर्शेर की धन्यवाद